सो गाइस, इस समय कब और क्या हो जा रहा है इसकी कोई भी गारंटी नहीं है। जब चीज़ें हो जाती हैं तब समझ में आता है कि यार ये तो ये हो गया, ठीक है। चाहे बैंक ऑफ बड़ौदा में सस्पेक्टेड फ्रॉड आना हो या फिर मतलब बड़ौदा का AEPS डाउन होना हो, या फिर सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में इनवैलिड ट्रांजैक्शन आना हो, या फिर बैंक ऑफ बड़ौदा का सीएसपी इस समय बंद होना हो, ठीक है। तो इसी तरीके से AEPS की तरफ से एक बहुत ही गजब का अपडेट आ रहा है। इसे गजब का अपडेट कहें या फिर बहुत बेकार अपडेट कहें, ये कुछ कहा नहीं जा सकता। आप लोग खुद बताओगे कि इसे क्या बोला जाए, ठीक है। लेकिन अपडेट ये आ रहा है कि यूपी के साथ साथ कई स्टेट के कई सिटीज़ में, ठीक है, AEPS को एनपीसीआई ने पूरी तरीके से डाउन कर दिया है। वहाँ पर आप किसी भी कंपनी से, किसी भी कंपनी का या फिर किसी भी बैंक का आप लोग AEPS काम नहीं कर सकता है वहाँ पर, यानी कि cash withdrawal, mini statement, balance inquiry आप लोग कुछ भी नहीं कर सकते हो AEPS के माध्यम से। अब इस अपडेट में कितनी सच्चाई है ये तो आप लोग को बाद में ही पता चलेगा, ठीक है। लेकिन देखिए एक चीज़ और है कि बैंक ऑफ बड़ौदा हो चाहे कोई भी बैंक हो, यहाँ पर कोई भी ऑफिशियल पहले स्टेटमेंट या फिर कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आता कि ये होने वाला है। हाँ, लेकिन ये कहाँ से आया है अपडेट इसके बारे में भी अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है। लेकिन हाँ, कुछ लिस्ट जारी किया गया है, करीबन 200 पिन कोड्स हैं। देखिए यहाँ पर जो एनपीसीआई ने AEPS को ब्लॉक किया है वो पिन कोड्स के माध्यम से ब्लॉक किया है कि इस पिन कोड वाले एरिया में आप लोग AEPS का यूज नहीं कर पाएंगे। तो करीबन एक सौ अंठानवे से दो सौ पिन कोड्स हैं जहां पर AEPS को डाउन कर दिया गया है और वहां पर आप लोग AEPS काम नहीं कर सकते हो, ठीक है। अगर आप लोग इन पिन कोड्स में अगर आप बिलोंग करते हैं जिन एरिया में यहाँ पर AEPS को डाउन करने का या फिर बंद करने का एनपीसीआई के द्वारा यहाँ पर निर्देश दिए गए हैं, यानी कि ब्लॉक कर दिया गया है, अगर आप लोग इस पिन कोड से बिलोंग करते हैं, इस पिन कोड में अगर आप लोग रहते हैं, तो आप लोग कमेंट में बताइएगा कि इस बात में कितनी सच्चाई है कि यहाँ पर AEPS काम कर रहा है या फिर नहीं काम कर रहा है, कि एनपीसीआई ने पूरी तरीके से ब्लॉक कर रखा है। तो मैं आप लोग को पीडीएफ के माध्यम से यहाँ पर बताने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ कि कौन-कौन से यहाँ पर पिन कोड्स हैं जहाँ पर एनपीसीआई ने AEPS को पूरी तरीके से जो है ब्लॉक कर रखा है। तो पीडीएफ में तो मैं आप लोग को दिखाऊंगा ही, लेकिन इससे पहले एक और जो अपडेट आ रही है, इससे मैं आप लोग को मैंने पिछले वाले वीडियो में भी बताया था कि स्टेट बैंक का AEPS डाउन होने वाला है एक अप्रैल से, ठीक है। ये देखिए कितनी इसमें सच्चाई है ये तो कुछ कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि बैंक ऑफ बड़ौदा में भी पहले देखिए सस्पेक्टेड फ्रॉड आता था, लेकिन इसके बावजूद भी AEPS कैश विड्रॉल हो जाता था। लेकिन एक समय ऐसा आया कि बैंक ऑफ बड़ौदा का पैसा निकलना ही बंद हो गया। कुछ कंपनीज में यहाँ पर 30 मिनट वाला प्रॉब्लम शो करने लगा, जहाँ पर लिख करके आता है you may be trying to do more than one cash withdrawal transaction for the same customer in the last thirty minute which is not allowed, please try again later. यानी इसका कहने का मतलब ये था कि एनपीसीआई का जो नियम है कि आप 30 मिनट के अंदर में सेम कस्टमर का दो बार फिंगर नहीं लगा सकते हैं, तो आप ये गलती कर रहे हैं। जबकि मान लीजिए कस्टमर का दिन में आप पहली बार लगा रहे हैं फिर भी ये प्रॉब्लम आता है, ठीक है। और उसके अलावा कुछ कंपनी है जिसमें आप लोग को सस्पेक्टेड फ्रॉड का इशू आता है कि आप फ्रॉड कर रहे हो, तो इस तरीके से बैंक ऑफ बड़ौदा ने अपना किनारा कस लिया AEPS से, अपने AEPS को जो है ब्लॉक कर दिया, ठीक है। सेम टू सेम वही प्रॉब्लम हुआ करीबन बैंक ऑफ बड़ौदा में सस्पेक्टेड फ्रॉड आने से एक महीने के बाद इसमें सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में, उसमें इनवैलिड ट्रांजैक्शन का इशू आ रहा था, ठीक है। उसमें सस्पेक्टेड फ्रॉड या फिर इधर उधर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रहा था, उसमें इनवैलिड ट्रांजैक्शन का इशू आ रहा था। और उसमें भी बहुत ही कम ऐसे लोग हैं जिनके पास आज भी कैश विड्रॉल हो रहा है, नहीं तो इनवैलिड ट्रांजैक्शन ही आ रहा है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का पैसा नहीं निकल रहा है। इसके बाद देखिए इस समय प्रॉब्लम आ रहा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में इनवैलिड एक्टिविटी का, ठीक है। यहाँ पे गलत एक्टिविटी किया जा रहा है जिसकी वजह से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में पैसा इस समय नहीं निकल रहा है, ठीक है। ऐसा तो नहीं हो रहा है, दिन भर में एक आध दो केस ऐसा हो जाता है। अगर आपके पास मान लीजिए बीस तीस customer per day State Bank का आते हैं आपके पास, तो उनमें से एक आध दो के साथ ऐसा स्थिति देखने के लिए मिल रहा होगा। तो क्या आने वाले समय में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ भी वही होने वाला है जो बड़ौदा के साथ हुआ है? तो इसकी देखिए कोई भी गारंटी नहीं है, ये तो आने वाले समय में ही पता चलेगा। तो फिलहाल चलिए मैं आप लोग को दिखाता हूँ उस वीडियो को जिसमें इसमें लिस्टिंग किया गया है पिन कोड्स को, और पिन कोड के साथ साथ स्टेट का नाम, सिटी का नाम भी दिया गया है। अगर आप लोग इन सिटी में या फिर इन पिन कोड्स में अगर बिलोंग करते हैं तो आप लोग मुझे कमेंट भी बताएं कि आपके यहाँ AEPS काम कर रहा है या फिर नहीं काम कर रहा है, और ये जो अपडेट आया है इसमें कितनी सच्चाई है। तो यहाँ पर जो लिस्ट जारी किया गया है इस लिस्ट को आप लोग ध्यान से देखिए, आप लोग को इसमें बहुत सारे स्टेट मिल जाएंगे। तो जैसे कि आप आंध्र प्रदेश, बिहार यहाँ पर हुआ है, बिहार के कई सारे यहाँ पर ज़िला भी हैं जो, और फिर ज़िला के साथ साथ यहाँ पर साइड में पिन कोड भी दिया गया है। अगर आप बिहार से चाहे जिस भी स्टेट से हैं, यहाँ पर हरियाणा का देख सकते हैं आ चुका है, ठीक है। यहाँ पर जिस भी स्टेट से हैं, जिस पिन कोड से अगर आप लोग बिलोंग करते हैं, अगर आपके पिन कोड में अभी तक मान लीजिए AEPS काम कर रहा है, कोई भी इशू नहीं हो रहा है, तो आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और एक चीज़ और है कि मान लीजिए अगर अभी अगर ऐसा नहीं हो रहा है, मान लीजिए अभी हो सकता है एक्शन न लिया गया हो, लेकिन हो सकता है आने वाले समय में आप लोग के यहाँ जो AEPS है वो डाउन हो भी सकता है, ठीक है। तो देखिए ऐसा क्यों हो रहा है, अगर मान लीजिए एकदम से यह रियल अपडेट होगा तो ऐसा इसलिए हो रहा होगा क्योंकि आप लोग के जो पिन कोड है इस पिन कोड वाले एरिया में ज़्यादा फ्रॉड, ये मतलब सस्पेक्टेड फ्रॉड ज़्यादा हो रहा होगा, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पर ये एक्शन लिया गया है एनपीसीआई के द्वारा, ठीक है। अगर आप लोग इन स्टेट में या फिर इन कहीं पर भी अगर आप लोग बिलोंग करते हो इन पिन कोड्स में, चाहे जिस भी स्टेट से हो, चाहे जिस भी ज़िले से हो, यूपी, बिहार, झारखंड, चाहे कहीं से भी हो, वेस्ट बंगाल, तो आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके यहाँ पर कैश विड्रॉल हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, ताकि जिससे पता चल जाएगा कि कितनी सच्चाई है। क्योंकि देखिए अभी तक इससे रिलेटेड कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, ठीक है। तो आप लोग मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आज के इस वीडियो में यहीं तक, और हम लोग हम लोग मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। लेकिन अगर मान लीजिए आपके मन में कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप लोग मुझे कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलिएगा।